ये साल चुनावी साल है और अगले कुछ महीनों में विधान सभा चुनाओ आ जाएंगे लेकिन विधान सभा चुनाओ के पहले हम जानने की कोशिश करते हैं कि वोटर के दिल में क्या चल रहा है जिन्होंने पिछली दफा उन्हें चुना था क्या उनकी अपेक्षाओं पे खरे उत्रे या उम्मीदे अभी बाकी है क्या वो नया चाहरा चाते हैं क्या उनके इलागे में काम हुआ सड़क पानी बिजली तमाम बुझनादी बुनियारी जो जरुरते हैं क्या वो पूरी हुई और अगर नहीं पूरी हुई तो उसके पीछे वो कारण क्या मानते हैं तो चलिए इस वक्त हम मौझूद हैं राइपर उत्तर विधानसभा में और उत्तर विधानसभा की नब्स टटोलने की कोशिश करते हैं राइपर उत्तर में विधायक है कुलदीब जुनेजा और करीबन छे मैंने के करीबन के बाद विधानसभा चुनाओं होने वाले हैं लेकिन उसके पहले हम इस विधानसभा चेतर में अलग-अलग जो मौले हैं उनको जाकर पूछते हैं पता करते हैं कि यहां पर काम कितना हुआ है यह लोधी पारा के पास का इलाका है और यहां पर आप देख सकते हैं कि किस तरह से तरुन नगर जो है वो नारिया जो है बजबजाती नालिया आप यहां पर देख सकते हैं ये सूच सकते हैं कि इस तरह की जो बजबजाती नालियों के आसपास लोग रहने को मजबूर हैं आप यहां से लेकर पूरे इस इलाके में घुमेंगे तो आप देखेंगे कि किस तरह की गंदेगी जो है वो यहां पर पसरी हुई है विधायक यहाँ पर आते हैं नहीं आते हैं विधायक के काम से कितना खुश हैं लोगों से बात करते हैं लेकिन उसके पहले आप देखिए कि ये क्या आपको लगता है कि बतो और मनुश्य आप ऐसी जगों पे रहना पसंद करेंगे, अपने बच्चों को रखना पसंद करेंगे, जहाँ पे इस तरह से बजबजाती हुई नालिया मौजूद हो. अम लोगों से बात करते हैं कि उनकी क्या जरुरते हैं, वो क्या उम्मीद करते हैं और ऐसे समय में जब करीमन साड़े-चार साल का समय जो है विधायक को मिला है, वो अपने काम में कितने खरे उतरे हैं. आप ये बताईए कि यहाँ किस तरह की परिशानिया हैं? विधायक नाम नहीं जानती हैं, वो तो इधर नहीं आता हैं, आपने देखा भी नहीं को आता हैं, आपकी तबियत भी बिगड जाते हो कि इस तरह से नालियों के आसपत रहे हैं, कल तो हमारा वो छोटा वला बच्चा इसके अंदर गिर गया थो बैठा है जो, अंधा मों इसके अंदर इसकी शिकायत आप लोगों कर लिए नहीं कर बटा किसके पास जाएंगे कोई सुन्धाव हो बोल रहेंगे करने तो कोई कुछ देखने तक नहीं आता नहीं आते हैं, वो एक तरह गार्जियन होते हैं, आपके विधान सबाचेत्र के कभी तभी आ जाते हैं, आपकी बोलो तो कभी नहीं आते हैं, लेके परिशानी के सामना करना पड़ता है वेला जायक बहुत पुमार का पानी, उभी है, अभी आया नहीं है। आप यह देख सकते हैं, आप अन्दाजा लगाई है कि इस तरह से नाली के बीश से पीने के पानी के पाईपलाइन दी गई है। और ऐसे में जब कभी भी ऐसा होता है, कि कभी कोई खरोच आ जाती है, पाइपलाइन फट जाती है, तो ये नाली का पानी जो है, वो पीने के पानी के जरीय पहुंचता है, और उसके बाद आपने देखा था, कि राजधानी राइपूर में कैसे पीलिया से मौते हुई थी, याने कि निमंद्रन है पीलिया को, और भी लोग हैं उसे बात करते हैं, ये बताएए क्या आपको लगता है इस इलाके में काम करने के ज़रोती है और हुआ नहीं होती है, पानी आता है, पानी टाइमस आता है, और गर्मी में दिक्कत तो नहीं होती है, गर्मी में दिक्कत ह कि इस बार तो बोलने हैं कि 30 साथ का रिकॉर्ड टूटे गा हरवार गर्मी में किस सीची का साम्दा अपड़ा करना पड़ता-पलगत यह पीने का पानी परियाप नहीं आता नहीं गर्मियों के टैम में यह तो बुज़ुर्ग हैं बच्छे हैं दिक्कत होती हूगी आपको काफी हैं प्रॉब्लम्स होती हैं हम लोग इदर उदर से लेकर आते हैं वह जिकायत है यह पुज़ुर्ण होती हैं अब आएंगे चुनाओं के सिना जब आएंगे तब देख लेंगे जब आप देंगे आप बताइए इस पूरे इलाके में प्रॉब्लम्स हर चीज का पानी नहीं आता लोट खालाब है नाली सपाई नहीं होता बच्छे लोग का यह बार गिरें लिकानी नहीं में हर चीज कर दोब्लम्स करने को यह विदायक दॉल मिले थे लाइं नहीं कभी आया, आएगा जब तो बात करें कभी आया ही नहीं कभी नहीं तो भूपार्टी-चौक में बैठे रते एंगे तो हम हम वहां जाएंगे कि वह आएंगे उनको आना ची आते है पर पर देखेंगे कि देखेंगे क्या मजबूरी है कि बुजूर्ग जो वेक्ति हैं उनको अगर घर के बाहर भी बैठना है तो बजबजाती नालियों के बीच में बैठना पड़ेगा और जाहिर तोर पे आप सोच्कते हैं कि उनके सेहत को जहें एक इतना असर पड़ेगा बीचि नहीं होते जाथा नाली में कच्रह रहता लिकारते हैं दो-दो-तीन तीन तफर रह तो रहाता यह उटाते ह 어우 डिन हूं और पानी की भी समस्याह कर अभी तो यह नला रहे एगा लारा रहे बाकी तो बहुत गर्मी में गर्मी में नहीं आता पानी किसे करतें आप परशानी होती है रशी करना पड़ता है बेदर यहां पैसा है कि तबएद भी खराब हो depress lead-up गर्मी नवान होती है ना उगा मदी बताई एओ टबियत खराब हो जाती है पीलीय से गरस्त हो जातने गंदा पानी आता है जो नल में पीलिया की परिशानी हो जाती है यहां पर हम लोगों को अब जो नाली की सफाई दीदी जो सामने सामने दिकरा बास मही का कच्रल कालते ऊ झीजी करन कर लिए उपर से ढाल दियों उसकी साफाइष नहीं होती बारिष में पूरा गंदा पानी ऊपर आता है हमारे कहर में तो खुसता है पानी अब जिनका उंचा बन गया कर तो नहीं होते हैं हम लोग तो बहुत परिसान हो जाते हैं लेकिन अब मैं तो अंदर रहती हूं घर में रहती हूं लेकिन मुहले से कोई निकलता तो पता तो चली जाता ना कर देखी रही हो क्या है सफाई जालू जाने वाले कर्मचारी आते हैं कि इतना भी मना करो वह करो समझतिश नहीं है असर है तो मुश्किल है मतलब बहुत परिशान है विदायक के काम से पूछ है क्या और विदायक से विदायक तो देखते नहीं कब आते कब चली जाते हैं उसको वह नहीं है कर दो कौरोना के हाल में भी हार चाव पूछने नहीं है आये खे मगर हम लोग तो अंदर थे आसे बताते हैं सब लोग आयाै थे पूछने ढबात अगर तो दाले है यह करें उसको बात तो पताहीं है करते हैं इस पुरी कोलोनी तो नाली कितना गंदा है देखो न तो नाली को धकना भी चाहिए नहीं एक दिन बाद में तो आई होई था मन देखें नियान भाई लेकिन आही तो पता चल जा थे नहीं कर दो थे लिजान लहां रहां है तो बहुत बहुत आए चलते तो यह बताओ कि फिर चुनाव के समय आई तो का जवाब का जवाब चुनाव ओट के लिए बोलते हैं सब सफाई करेंगे सफाई करेंगे जब जीच जाते हैं तो भूल जाते हैं पूरा सफाई काम सब भूल जाते हैं और क्या नहीं बूलते हैं ओट के लिए तो हर को करेंग मच्छर पनकता है नहीं होगा यह आप देख सकते हैं कि यह नालियों के बीच से जो है पीने के पानी की पाइप लाइन गई है यह जो तरुन नगर का इलाका ऐसा भी नहीं के बहुत इंटेरियल इलाका है मोवा के आसपास यह पूरा इलाका है और प्रमुख जो एरिया है उ पेटर से भी पेटर हुआ है काम और यहीं किसब पहले भी नहीं होती है पहले पीने हो अहीं होगा नहींने सबसे पहली बार तो सफाई अच्छी होनी चीए जाड़ू और सब्सक्राइब करते तो उसमें बैटर होता है कि आपके खर्चे भी बढ़ते नगर निगम के अब वह चीज नहीं होता है जान थोड़ीन देंगे इसको तो फूधार होना चाहिए नाली जाती है नाली युदि आज भी थी आज भी है काम है जो पहले दी आज वह ही है पूरा मुहला आपको दिखाएंगे हर जगह आपको बजबते आती विनालियां दिखाएंगी यहां पे बहुत सारे बुजूर्ग हैं अमुमन हर घर में बुजूर्ग आपको बच्चे नजर आ रहें उनकी बजबूरी है है अब प्रिशानी होती है दर गंदेगी से ? ठंदेगी से, यहां पर गंदेगी से लगती है, बहुत परषानी है पुद्धायक को नहीं बता पाता तो वोटर की गलती होती है कि विधायक की क्योंकि उसने वो सवाल यह बात को रहेकर भी उठते है कि वह साड़े चार साल तक है क्या उसने अपने वोटर से मुलाकात की विधायक जो होते हैं अपने विधान सभाच छेतर के एक अबिवाग की तरह होते हैं उनके जिम्मेदारी होती है कि अगर उनके वोटर से हैं उसको ध्यान रखने की और उसकी परिशानियों को दूर करने की यह तरुन नगर का इलाका था और यहाँ पर हमने करते हैं कि रायपूर उत्तर के विधायक कुल्दिव जुनेजा से उनके वोटर कितने खुश है यह ना खुश है कि अपि और यहां पर फिर से मापको दिखाएंगे अभी तक जो मौले दिखाएं वहां पर है कि किसे जो हैं यहां पर देखेंगे कि कैसे जो है यह मोहला नालियों और बैला जाता पड़ा वा है और जैयर देखाएंगा पीने के पाणी पाई पीपलाइन फूटः कि प्हूट गई होती घद्या पानी पहसिए कि उसने कला स्पीपने कांटे कहा बटू सा हुआइन चाहिये कि साप पानी साप रहवास है वह अपने वोटर्स हैं उनको मिल सके जो लोग यहाँ पर मौजूद इस250 करते हैं उनकी कि परिशानी है क्या परिशानी परिशानी यह है कि जो अभी कर्ट्रक्षन का काम चल रहा है, उसे पुरा नाली ब्लॉक कर दिया गया है इसकी वुज़ासे यहां पे पुरा गंदेघी हो जा रहा है पुरा मच्छर से पर सान गंदी पानी ब्लॉक हो जा रहा है उधर से झो मध्व्य युरा पानी पानी निकाल रहे हैं पुरा पानी रोट पर उया बद्बु भलत परसादी विदायक है और यहां के पारसाद है अमितेज भारत द्वाज जो कि बिल्कुल अभी ध्यानी दे रहे हैं विदायक जी तो कभी आए नहीं है कभी नहीं है अब आए नहीं तो कभी देखी नहीं से लिए में अपन लास्ट वीडियो अगेरा फोटो अगेरा में देखे होंगे बस और वही कॉरोणा के समय से निये नाली जब से ब्लॉक है बहुत टाइम हो चुका है कछड़ा साप नहीं हुआ है यहां बहुत मच्छड आता है नहीं हमारा ऑफीस है गंदगी जी विदायक को कभ मिले से मीले मैडम आते रहते हैं और देखते रहते हैं लेकिन कोई का मिलें और नहीं काम नहीं किये निगलवाते भी तो ददद दिन यहीं पड़े रहता है तो ना विधायक आते ना पार्शद आते हैं आप यह देख सकते हैं कि यह भी इलाका जो है इस तरह से बजबजाती नालियों से भरा हुआ है और यह बीश शहर का हाल है शहर के बीचों बीच किस तरह के स्थिति है जो जहां पर प्रमुख जो है वो दुकाने हैं व्यावसाई की स्थल है और तमाम नेता यहां से गुजरते हैं तो यह एक और मुहला हमने आपको दिखाया है और सबसे बड़ी बात यह है कि वोट लेने के लिए लो जो तमाम नेता जो है वो घर-घर दरवाजे दरवाजे जाते हैं हाथ जोडते हैं और एक उम्मीद जगाते हैं कि हमारे आने के बाद में तस्वीरे जो है वो बदल जाएगी लेकिन उसके बाद भी न तस्वीर बदलती है बलकि न जो वोटर है उसकी तकदिर बदलती है और अभी अगर हमने बात करें तो राइपूर उत्तर में के ज़िए टर लोग वो जो नालियों से जो misfuy रहें और उनका कहना है कि पहले काम हुए थे लेकिन अभी काम जो है उटने जहां लएक बाता है और pacard का काम नता अनज़र आते हैं यह जरूर जरूरत है उसके विदान सबाचेतर के लोगों की जरूरत है कि वो उस तक आए और वो किसी एक जगा पर बैठे रहे लेकिन वो न पहुंचे तो कहीं ने कहीं चुनाव सामने हैं और ऐसे में अगर टिकेट मिलता है तो वोटर का जवाब जो है वो काफी किस तरह का मिल सकता ह है इसका भी आप अंदेशा लगा सकते हैं अब इस वक्त हम मौझूद है लोधी पारा में और यहां पर व्यापारियों से बात करते हैं कि क्या उनकी परिशानिया हैं जिस पर काम करने के जरूरत थी और क्या अपने विधाय के काम कास्ते वो खुश है या क्या उनकी जरू नहीं थी जो पूरी हुए है और क्या उम्मेर लेकर नहीं हुए है एक दुकान में इस वक्त मौधूद है बर्तन के दुकान है और बाबुजी मंअसत्राइबात करते हैं दिने नमसकार आपbnा पताएक कौन है हमारा विधाय कुल्दी जुरिया झाजी समय पर चीज की है आज कर रोड रस्ते पानी समस्या पानी समस्या है पानी पानी बहुत सब्सक्राइब देखने नहीं है नालियों में कच्छा भरा रहता है तो क्या उम्मीद करते थे आप उसक्त लेकिन वोट आपको लगता कि बरबाद हो गया यह सब कवह रहा कि कबड़े से लग रहा कि बड़े निराष से लग रहे हैं वही कहाम रहाने कि कोई when लेता हो कोई एपार्टी हो जubenों हाल है कंभी नहीं इन्सक्राइब कर दुख नहीं कि क Iline यह दिन्मिया कम कभी नहीं हो werden उनको हाल चाल पूछते रहना चाहिए पता कर टे रहना चाहिए कि मेरी जंठा कैसी है वह नहीं हुआ बिल्कुल पूछते रहना आते रहना चाहिए, मिलते रहना चाहिए, बेल मला होते रहना चाहिए, जो कि वो नहीं हुआ. क्या क्या परिशानी है आपके महले में हमारे महले में वैसे तो आम तोर पे नालियों की समस्या है, बरसाथ की पानी जो है महले के अंदर से जाती है, तो उसके लिए मिलत निकासी होना चाहिए, तो ये काफी सारी है, अब मैं आपको क्या बता हूँ, जैसे की नल की समस्या है रोजगार के साधन कुछ होए क्या रोजगार के साधन वहां प्यासे तो कुछ है नहीं पीरिया की परशानी